नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर एक बार फिर से। आज हम बात करेंगे Uttarakhand की geography के बारे में। पहला लेक्चर हमारा रहने वाला है और इस लेक्चर के अंदर कंप्लीटली Uttarakhand की लोकेशन के बारे में बात करेंगे और यहाँ से कई तरह के सवाल जो है आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो शुरुआत करते हैं। उससे पहले आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि Goyala Classes की तरफ से आपका जो एग्जाम है Executive Officer का, Tax and Revenue Inspector का, उसके लिए कोर्स स्टार्ट किया गया है। कोर्स जो है उसकी फीस 7,999 रखी गई है, लेकिन फिलहाल आपको 50% डिस्काउंट पे ये कोर्स मिल जाएगा जो कि 3,999 का है। काफ़ी सारे बच्चे ऑलरेडी हमारे साथ जुड़ चुके हैं, हमारा कोर्स ज्वाइन कर चुके हैं, तो आप भी इस कोर्स को जितना जल्दी हो सके ज्वाइन कर लीजिए। इस कोर्स के अंदर आपको क्या मिलेगा, हमारे प्रीमियम लेक्चर, स्टडी मटेरियल, वो सब कुछ मिलेगा और साथ में आपको टेस्ट सीरीज भी दी जाएगी अगर आप इसको ज्वाइन करते हैं। अगर आप सेपरेटली टेस्ट सीरीज बाय करना चाहें तो 999 की आपको टेस्ट सीरीज भी हमारे द्वारा जो है वो दे दी जाएगी। तो खैर देर ना करते हुए हम अपना जो लेक्चर है वो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Uttarakhand के ज्योग्राफिकल एरिया के बारे में। देखिए, सबसे पहले बात कुछ इस तरह से शुरुआत होती है कि Uttarakhand जो राज्य है उसका अगर गठन की मैं बात करूं तो सन 2000 के अंदर Uttarakhand राज्य का जो गठन है वो हुआ था। 1990 में एक मूवमेंट स्टार्ट हुई थी जिसके अंदर Uttarakhand के लोगों के द्वारा डिमांड की जा रही थी कि उनको उत्तर प्रदेश जो है आपका उससे यूपी से अलग किया जाए। इसके बीच में कई एजिटेशन होते हैं, कई सारे, अ, जो हिंसक घटनाएं भी देखने को मिलती हैं। खैर, जो आपका 2000 का सन आता है उसमें Uttarakhand को एक अलग राज्य का जो दर्जा है वो प्रदान कर दिया जाता है। और ये कंप्लीटली इस बेसिस पे हुआ था क्योंकि Uttarakhand को अगर आप देखेंगे तो यूपी के साथ उसका जो जोड़ था वो वैसे भी रैशनल नहीं था, क्योंकि Uttarakhand के लोगों की भाषा अलग है, एथनिसिटी अलग है, कल्चर अलग है, और वो वैसे भी पूरा जो स्टेट है वो सारा आपका पहाड़ी क्षेत्र में पड़ता है। सिर्फ कुछ ही परसेंटेज ऐसा है Uttarakhand का जो आपका प्लेन एरिया में पड़ता है। तो यूपी के साथ रह पाना या फिर यूपी के साथ, साथ उसका एडमिनिस्ट्रेशन चलाना एक रैशनल सोच नहीं थी, तो इस वजह से लोगों की भी डिमांड थी और उसको अलग कर दिया गया। अभी का जो आपका Uttarakhand है उसकी अगर हम बात करें प्रेजेंट सिनेरियो में तो आपका एक माउंटेनियस स्टेट है, बहुत ही सुंदर स्टेट है और काफ़ी सारे जो यहाँ पर सीनिक ब्यूटी, जैसे कि बड़े-बड़े पहाड़ों की मैं बात करूँ तो नंदा देवी का आपका जो पहाड़ है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है। बड़े-बड़े जो माउंटेन श्रृंखलाएं हैं, पर्वत श्रृंखलाएं हैं, वो यहाँ से गुजर रही हैं। खैर, हम बात करेंगे Uttarakhand के लोकेशन के बारे में, उसके बाद धीरे-धीरे हम आगे जो लेक्चर बढ़ाएंगे उसमें हम आगे की चीज़ों को डिस्कस करते हुए चलेंगे। फिलहाल अगर हम बात करें तो Uttarakhand के एक्सटेंशन के बारे में बात करेंगे। एक्सटेंशन मतलब अगर आप देखेंगे तो Uttarakhand पूरा जो स्टेट है आपको, अ, मोर और लेस लगभग लगभग आपका रेक्टेंगल शेप में नजर आ जाएगा। रेक्टेंगल की क्या खासियत होती है कि इसकी दो साइड्स जो होती हैं वो बराबर होती हैं।
ये वाली, ये वाली और ये वाली दोनों साइड बराबर होंगी, ऊपर वाली नीचे वाली ये दोनों बराबर होंगी। तो कुछ इसी तरह का आपका Uttarakhand not completely but रफली रफली वैसा ही नजर आता है। तो अगर इसके एक्सटेंशन की बात करें, एक्सटेंशन का मतलब क्या होता है कि नॉर्थ में कहाँ से लेके कहाँ तक है, साउथ में लेके कहाँ से लेके कहाँ तक है। तो देखिए इंडिया की अगर मैं बात करूं तो जैसे भारत है, भारत को अगर आप देखेंगे तो भारत का भी एक्सटेंशन है। जैसे अगर आप इस पिक्चर में देखें तो यहाँ पर क्या नजर आ रहा है, यहाँ पर ये भारत टॉप मोस्ट एरिया ये है भारत का, सबसे नीचे वाला ये है, ईस्ट वेस्ट में आपका ये है और ईस्ट में आपका ये है। सेम इसी तरह से ये जो है Uttarakhand का भी एक्सटेंशन हमें पढ़ना पड़ेगा। तो देखिए एक लाइन यहाँ से गुजर रही है जो Uttarakhand को यहाँ पर टच करती हुई जा रही है, दूसरी लाइन यहाँ पर लगभग इस जगह से जाएगी जो यहाँ पर टच करते हुए जाएगी, और अगर साउथ की बात करें तो यहाँ पर, और नॉर्थ की बात करें तो कुछ कुछ इस जगह पर लाइन टच करते हुए जाएगी। ये लाइन कौन सी है? ये लॉन्गिट्यूड और लैटिट्यूडनल लाइंस है, अक्षांश और देशांतर लाइनें हैं। ये लाइनें हम ड्रॉ करते हैं अपने स्टडी पर्पस के लिए, एक्चुअली में ऐसी कोई लाइनें होती नहीं हैं। तो जैसे अगर मैंने लोकेशन की बात करनी हो कि Uttarakhand की लोकेशन क्या है, तो इन लाइनों को जो हमने नंबर दे रखे हैं geography के अंदर वही नंबर मैं बोलूंगा, और उससे किसी भी आदमी को जिसको नॉलेज होगी geography की उसे पता लग जाएगा कि Uttarakhand कहाँ पर लोकेट करता है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि अगर Uttarakhand की लोकेशन की बात करें ग्लोब के अकॉर्डिंग, पूरी पृथ्वी के अकॉर्डिंगली, तो ये लाई करता है 28 डिग्री 43 मिनट से लेके 31 डिग्री 37 मिनट पर। अब ये बात हो रही है नॉर्थ लैटिट्यूड, मतलब कि यहाँ पर ये 29 वाली लाइन जा रही है, आपको नजर आ रही होगी, ये 29 डिग्री नॉर्थ वाली लाइन है, इससे नीचे जा रही होगी लाइन, ठीक है, तभी वो 28 डिग्री है ना, 28 डिग्री के अराउंड 28 डिग्री 43 मिनट से लेके 31 डिग्री 37 मिनट। और अगर मैं नॉर्थ की बात करूं, इससे ऊपर के एरिया की बात करूं तो 31 डिग्री 37 मिनट, तो यहाँ पे ये 31 डिग्री वाली है, इससे थोड़ा सा और ऊपर 37 मिनट, तो यहाँ पे 28 डिग्री से लेके 31 डिग्री के बीच में आपका Uttarakhand लाई कर रहा है, और ये आपकी लैटिट्यूड्स के बीच में है, नॉर्दर्न लैटिट्यूड्स के बीच में है। उससे आगे अगर बात करें ईस्ट और वेस्ट की मैं बात करूं तो 77 डिग्री 34 मिनट से लेके 81 डिग्री 2 मिनट, 77 से 34, 81 से 2। तो अगर आप यहां पर देखेंगे तो आपको क्या नजर आएगा कि यहां पर आपकी 78 वाली लाइन है, तो इस तरफ को आगे बढ़ रहा है, तो मतलब यहां पर 77 हो गए, ठीक है, 77 यहां पर होगा, यहाँ 77 से लेके 81 के बीच में, और 81 वाली लाइन यहीं से गुजर रही है, तो बिल्कुल सही है, यहाँ पर इसके बीच में आपका Uttarakhand लाई कर रहा है। तो अगर पूरे एक्सटेंशन की मैं बात करूं, अगर आप गूगल के ऊपर गूगल मैप्स पे इस नंबर को टाइप करेंगे तो वो आपको Uttarakhand ही दिखाएगा। क्या करना होगा आपको, 28 डिग्री 43 मिनट से लेके 31 degree 37 minute north latitude. North latitude क्यों? क्योंकि इंडिया के अगर बात करें तो इंडिया के नीचे से, इंडिया के बिल्कुल नीचे से, इवन इंडिया को टच भी नहीं करती है कौन सी लाइन, इक्वेटर लाइन गुजरती है, भूमध्य रेखा काफी नीचे से, और वो आपकी जीरो डिग्री की है। इंडिया जहाँ से स्टार्ट होता है वो आपका आठ डिग्री चार मिनट है, मतलब कि लगभग आठ डिग्री नीचे और यहाँ से हमें दिखाई नहीं देगी इस पिक्चर में, लेकिन इससे और आठ डिग्री नीचे वहाँ से भूमध्य रेखा गुजर रही है। उस भूमध्य रेखा के ऊपर का जितना भी हिस्सा है, ये वाला हिस्सा मान लीजिए यहाँ पे अर्थ को दो पार्ट्स में डिवाइड करती है वो लाइन, और उस भूमध्य रेखा के भूमध्य का मतलब ही है पूरी भूमि के मध्य से जो गुजर रही है, तो अर्थ को दो पार्ट में डिवाइड करती है। उस लाइन के ऊपर का जितना भी हिस्सा है हम उसे नॉर्थ कहते हैं, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर कहते हैं। तो इंडिया खुद भी नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है और इंडिया के ही नॉर्थ में आपका Uttarakhand भी है। तो अगर इंडिया नॉर्थ में है तो मतलब Uttarakhand भी नॉर्थ में है। और Uttarakhand इंडिया को अगर मैं डिवाइड करूं, हमने पहले अर्थ को किया ना, ये अर्थ है उसको दो पार्ट में डिवाइड किया, हमने कहा नॉर्थ साउथ है। अगर मैं इस इंडिया को भी दो पार्ट में डिवाइड करूं तो लगभग यहां से लाइन गुजरेगी, तो इंडिया के भी नॉर्थ में लाई करता है आपका Uttarakhand. ठीक है, तो हम इस एक्सटेंशन को किस तरह से पढ़ेंगे कि आठ डिग्री अट्ठाईस डिग्री तैंतालीस मिनट से लेके इकतीस डिग्री सैंतीस मिनट नॉर्थ में Uttarakhand लाई करता है। ये उसका नीचे से लेके ऊपर तक का, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का एक्सटेंशन हमने बता दिया। अब हमें ईस्ट से वेस्ट तक का एक्सटेंशन भी बताना है कि इस पॉइंट से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक ये किसने के बीच में लाई करता है, तो आपका सत्तर डिग्री चौंतीस मिनट से लेके इक्यासी डिग्री दो मिनट तक ईस्ट लॉन्गिट्यूड आपका Uttarakhand लाई करता है। ये चीज क्लियर होगी। अब अगर बात करें कि इनके बीच में डिफरेंस कितना आ रहा है, तो आप अगर देखेंगे तो यहाँ पर हम मोटा मोटा सा हिसाब लगा के चलें तो हम कहेंगे कि भाई 78 के अराउंड से स्टार्ट हो रहा है। एग्जैक्टली पे नहीं जा रहे हैं हम, वैसे एग्जैक्टली 77 मिनट पे हैं, बट हम वैसे आइडिया के लिए कर रहे हैं कि यहाँ पर 78 है और यहाँ पर 81 है, तो दोनों के बीच में कितना गैप है, लगभग आपका 78 हो गया, 79, 80, दो डिग्री और समथिंग, दो डिग्री या तीन डिग्री का आप मान के चलिए इसके बीच में तीन डिग्री का गैप है। 78 हो गया, 79, 80, 81, तो तीन डिग्री का गैप है इन दोनों के बीच में। और अगर मैं नीचे से ऊपर की बात करूं तो आप यहाँ पे मान के चलिए कि यहाँ पे 29 है, यहाँ पे 31 है, ठीक है, तो इनके बीच में कितना होगा 30, 31, यहाँ पे दो डिग्री का गैप है। तो अगर लम, इसकी बात करें, चौड़ाई की बात करें तो तीन डिग्री का गैप नजर आ रहा है बीच में, और ऊपर से नीचे की बात करें तो दो डिग्री। एग्जैक्टली अगर मैं बात करूं तो कितना होगा, तो Uttarakhand के नॉर्थ ईस्ट, नॉर्थ या साउथ या फिर ईस्ट और वेस्ट के बीच में दो डिग्री चौवालीस मिनट और तीन डिग्री अट्ठाईस मिनट, इसमें लैटिट्यूडनल गैप है, मतलब कि नॉर्थ से साउथ के बीच में दो डिग्री चौवालीस मिनट का गैप है नॉर्थ से साउथ के बीच में, और जो ईस्ट और वेस्ट है उसके बीच में तीन डिग्री अट्ठाईस मिनट का जो डिफरेंस है हमें नजर आता है। अब Uttarakhand जैसे मैंने आपको बताया रेक्टेंगुलर शेप में है, ठीक है, शेप उसकी रेक्टेंगुलर हमें नजर आती है। अब अगर बात करें Uttarakhand की तो इसके जो एरिया है, मतलब नॉर्थ से साउथ, ईस्ट से वेस्ट, उसको अगर मैं किलोमीटर में मेजर करना स्टार्ट करूं तो कितना चौड़ा और लंबा Uttarakhand है, तो देखिए ईस्ट से वेस्ट अगर बात करें तो तीन सौ पचासी किलोमीटर आपको नजर आ जाएगा, तीन सौ पचासी। अब देखिए कभी कई बार आपने सोचा होगा कि आप एक डिस्ट्रिक्ट से दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाए तो टाइम तो आपको बारह बारह घंटे लग जाते हैं, क्या तीन सौ पचासी किलोमीटर हम कवर नहीं कर पा रहे हैं? तो देखिए इसमें है क्या कि ये बिल्कुल हमने ज़मीनी रास्ता नहीं मेजर किया है, ठीक है, ज़मीन का रास्ता नहीं है, ये टोटल डिस्टेंस की बात की जा रही है। और उसके बाद जो साउथ है, नॉर्थ से साउथ की बात करें तो 320 किलोमीटर की बात करें तो ये आपका 320 किलोमीटर होगा। ये एरियल डिस्टेंस है, okay, not the land distance, okay. तो इतना टोटल डिस्टेंस हमें देखने को मिलेगा। आगे बात करें Uttarakhand के टोटल एरिया के बारे में कि टोटल एरिया कितना है। हम तो डिस्टेंस देख रहे थे नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट। अब अगर हम बात करें पूरा स्टेट कितना है, ये एरिया टोटल कितना लेके Uttarakhand के पास मिला है Uttarakhand को, तो वो आपका तिरपन हजार चार सौ तिरासी स्क्वायर किलोमीटर टोटल एरिया है, ठीक है, तिरपन हजार चार सौ तिरासी। ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। विच इज, और वो कितना है ऑल ओवर कंट्री का, जो मतलब पूरे इंडिया के एरिया का 1.69% है। परसेंटेज में अगर बात करें तो इंडिया का 1.69% जो है वो एरिया Uttarakhand को मिला हुआ है भारत देश के अंदर। और एरिया के वाइज बात करें, मतलब साइज के अकॉर्डिंगली बात करें तो साइज में ये 18वें नंबर पर हमारा जो स्टेट है वो बनता है। सबसे पहले कौन सा बनता है? हमारे कुछ स्टेट की अगर बात करें तो सबसे बड़े हैं राजस्थान, मध्य प्रदेश, ये बड़े बड़े स्टेट्स हैं। उसके बाद धीरे धीरे घटते हैं तो 18वें नंबर पर हमारा Uttarakhand जो है वो साइज अकॉर्डिंगली आता है। और इस स्टेट की अगर मैं बात करूं तो जैसे मैंने अपने लेक्चर की शुरुआत में बताया था कि ये जब यूपी से अलग हुआ था तो उसमें फ़र्क क्या था? फ़र्क ये था कि ये जो स्टेट है ये कम्प्लीटली आपका माउंटेनियस स्टेट है, पर्वतों में बसा हुआ। तो इसके पूरे राज्य जो बना उसका लगभग छियासी प्रतिशत जो एरिया है, अभी का जो Uttarakhand है उसका लगभग छियासी प्रतिशत एरिया पहाड़ों में ही है, माउंटेनियस एरिया है, हिली एरिया है। और सिर्फ आपका तेरह परसेंट जो है वो आपका प्लेन एरिया में पड़ता है, वो भी नीचे नीचे वाले जो डिस्ट्रिक्ट है आपके पड़ते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं, हरिद्वार के साथ साथ वाले, देहरादून वाले। सो, ये आपका टोटल जो है हमने Uttarakhand का देख लिया ऊपर से लेकर नीचे तक। अब देखिए ये जो मैप शो किया जा रहा है आपको, ये मैप दिखाता है हाइट को, ठीक है। अब एक चीज तो आप जानते होंगे, जितनी ज्यादा हाइट होगी मतलब वहां पे पहाड़ ही होंगे, ठीक है, पहाड़ होगा, हाइट तभी तो है। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो ये जो कलर है रिप्रेजेंट क्या कर रहा है कि जितना ज्यादा ये वाला देखिए, मान लीजिए ये वाली रेंज है तो ये वाली हाइट कम है, यहाँ पे हाइट थोड़ी ज्यादा है मसूरी रेंज, यहाँ पे नाग टिब्बा, kumaon हिल्स, ग्रेट हिमालयाज और यहाँ पे तो फिर बड़े बड़े पहाड़ आ जाते हैं। तो नीचे से ऊपर की तरफ को जो हाइट है वो बढ़ रही है। तो इसका सिर्फ नीचे वाला छोटा सा जो शिवालिक रेंज है वहां पर भी देहरादून के आसपास वाला हिस्सा जो है उस रेंज में, उस लाइन में थोड़ा सा प्लेन एरिया है, बाकी तो सारा आपको पहाड़ी क्षेत्र ही नजर आएगा Uttarakhand के अंदर। आगे बात करें Uttarakhand के बॉर्डर्स के बारे में, तो Uttarakhand का जो बॉर्डर है आपने मैप पे देखा होगा, तो नेपाल के साथ Uttarakhand अपना बॉर्डर शेयर करता है। इवन तिब्बत वाला जो क्षेत्र है, चाइना वाला जो क्षेत्र है, वहाँ पर Uttarakhand अपना बॉर्डर शेयर करता है और एक तरफ आपका हिमाचल आ जाता है। लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपका चाइना हो जाएगा, इधर आपका नेपाल हो जाएगा, इस तरफ आपका हिमाचल प्रदेश और नीचे की तरफ आपका उत्तर प्रदेश। तो ये चार ऐसे एरियाज है जहाँ पे बॉर्डर शेयर होता है। इसमें से दो ये वाले जो हैं वो इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, अंतर्राष्ट्रीय जो है सीमाएं हैं, और ये दो आपके हैं दो राज्य के बॉर्डर हैं, हिमाचल और उत्तर प्रदेश। तो अगर बात करें तो हिमाचल प्रदेश आपका वेस्टर्न साइड में है और हिमालय और तिब्बत जो है आपके नॉर्दर्न साइड में है, चाइना जो है उत्तर प्रदेश आपका साउथ में है। अब अगर बात करें डिस्ट्रिक्ट की तो कई बार डिस्ट्रिक्ट जिलों पे सवाल पूछ लिए जाते हैं क्योंकि उनकी सीमाएं जो है इंटरनेशनल बॉर्डर के साथ टच करती हैं, तो ये अपने आप में इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए तीन डिस्ट्रिक्ट है जो Uttarakhand की, that is your Pithoragarh district, Champawat, Udham Singh Nagar, ये आपका बॉर्डर शेयर करती है नेपाल के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस मैप के अंदर, तो यहाँ पर आपको नजर आ जाएगा पिथौरागढ़, चंपावत, ये सारे जो एरिया है आपके टच कर रहे हैं किसके साथ, इधर आपका नेपाल वाला हिस्सा लग रहा है ना, तो उसके साथ बॉर्डर टच कर रहे हैं, और उधम नगर। उसके बाद बात करें तीन डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जो आपके पिथौरागढ़, चमोली और उत्तरकाशी, तो ये ऊपर वाले हैं पिथौरागढ़, चमोली और उत्तरकाशी। तो ये सारा जो हिस्सा है, ये सारा हिस्सा कहाँ टच कर रहा है आपका उत्तरकाशी का, ये सारा हिस्सा चाइना के साथ टच कर रहा है। तो तीन डिस्ट्रिक्ट इधर वाले आपको याद रखने हैं, तीन ऊपर वाले याद रखने हैं कि कौन चाइना के साथ टच कर रहा है, कौन नेपाल के साथ टच कर रहा है। उसके अलावा बात करें तो आपके पांच डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जो कि उधम सिंह नगर, नैनीताल, देहरादून, पौड़ी garhwal और हरिद्वार, जो उत्तर प्रदेश के साथ जिला टच करते हैं अपना। ये आपके इधर वाले आगे नैनीताल हो गया, इधर वाले पौड़ी garhwal हो गया, हरिद्वार हो गए, ये आपके हो गए जो नीचे की तरफ आपका बॉर्डर टच करते हैं। उसके अलावा बात करें तो आपके दो डिस्ट्रिक्ट ऐसे हैं जो कि देहरादून और उत्तरकाशी है, ये आपके हिमाचल के साथ बॉर्डर जो एरिया है वो शेयर करते हैं। तो यहाँ पर आपको उत्तरकाशी नजर आ जाएगा ये वाला हिस्सा, और यहाँ पर देहरादून नजर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए देहरादून का कुछ हिस्सा जो है वो अगर आप देखेंगे तो हरियाणा के साथ भी बॉर्डर लगता है, ठीक है, वो भी आप चीज ध्यान रखेंगे, हरियाणा के साथ जो बॉर्डर लगता है। तो ये सब हो जाएगा Uttarakhand के जो बॉर्डर हैं उनके बारे में बात। नेक्स्ट बात करें पिथौरागढ़ जो है वो ईस्टर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट है, बिल्कुल आपका ईस्ट में पड़ता है नेपाल के साथ। और अगर बात करें वेस्ट की तो सबसे वेस्ट में आपका देहरादून पड़ता है जो हिमाचल के साथ लग रहा है। नॉर्दर्न डिस्ट्रिक्ट है जो सबसे ऊपर वाला है वो आपका उत्तरकाशी है, क्योंकि ये वाला जा रहा है ना एरिया उत्तरकाशी का, ये तो सबसे ऊपर एरिया नजर आ रहा है ये वाला हिस्सा, ठीक है, तो वो आपका बिल्कुल नॉर्दर्न में जो सबसे लास्ट में बाउंड्री जाती है वो आपका उत्तरकाशी हो जाएगा। और सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट की अगर मैं बात करूं जो सबसे नीचे वाला है वो आपका उधम सिंह नगर हो जाएगा। तो उधम सिंह नगर आपका सबसे सदर्न मोस्ट डिस्ट्रिक्ट जो है वो कहलाएगा।
उसके बाद बात करें जो पौड़ी डिस्ट्रिक्ट है, पौड़ी जो आपका जिला है वो आपका क्या करता है, लगभग लगभग सबसे ज्यादा जिलों के साथ अपनी जो बाउंड्री है वो बनाता है। तो पौड़ी garhwal वाला जो हिस्सा है वो अपना जो बॉर्डर है, देखिए ये रहा आपका पौड़ी garhwal, तो ये अपना सबसे ज्यादा जो जिले हैं उनके साथ अपना बॉर्डर बनाता है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, इन सभी के साथ इसका जो बॉर्डर है वो लग रहा है। तो लगभग सात जिलों के साथ पौड़ी garhwal का जो एरिया है वो टच करता है, ये आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। जिसमें कौन कौन से हैं, नैनीताल, अल्मोड़ा, चमोली, रुद्रप्रयाग, टिहरी, देहरादून, Haridwar. Chamoli and Almora touches the boundary of six. और इसके अलावा चमोली और अल्मोड़ा जो जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, वो छः छः दूसरे जिलों के साथ अपना बाउंड्री जो है वो बनाते हैं। Only four district of the state, Almora, Rudraprayag, Bageshwar, Tehri, do not touch the boundary of any country. अब ये ध्यान देने वाली चीज है, काफी इंटरेस्टिंग चीज है कि सिर्फ चार ऐसे जिले हैं Uttarakhand के अंदर जो कि किसी के भी साथ अपना बॉर्डर है वो नहीं बनाते हैं। कौन कौन से हैं आपके? Almora, Rudraprayag, Bageshwar, Tehri does not touch border of any state और कंट्री। कि ना तो किसी भी स्टेट, राज्य, दूसरे इंडिया के राज्य के साथ अपनी बाउंड्री टच करते हैं, ना ही कंट्री कंट्री के साथ। Pithoragarh district is the district with the longest international boundary. और पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट आपका एक ऐसा जिला है जो कि सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय बाउंड्री जो है वो आपकी बनाता है। कैसे बनाता है अभी देख लेते हैं। ये रहा, यहाँ से चल रही है ये बाउंड्री, पहले तो चाइना के साथ बनाई और उसके बाद ये नेपाल के साथ। तो ये जो बाउंड्री मैंने ड्रॉ की ये सबसे लंबी बाउंड्री है, इंटरनेशनल बाउंड्री, जो पिथौरागढ़ डिस्ट्रिक्ट बनाता है अपनी नेपाल और चाइना के साथ। तो मेरे ख्याल से यहाँ पर आपको लोकेशन वाइज जो है Uttarakhand का कुछ कुछ नॉलेज मिल गई होगी। मेरे ख्याल से आपको ये लेक्चर जरूर पसंद आया होगा। आगे अगर बात करें, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, हमारा कोर्स है तो उसको अगर आप ज्वाइन करना चाहिए या फिर एग्जाम से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए हो, नोटिफिकेशन, तो आप हमारा Telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं जो कि G C U K P C S के नाम से है। इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर भी मिल जाएगा। अगर आप हमारे जो कोर्सेज हैं उनको बाय करना चाहें तो आप हमारे कोर्सेज को बाय कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से और वहां पर एक्सेस कर सकते हैं। साथ में आप हमारी ऐप जो है उस पर भी इन कोर्सेज को एक्सेस कर सकते हैं। आपको लैपटॉप या पीसी की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। कोर्सेज के जैसे मैं ऑलरेडी आपको स्टार्टिंग में बता चुका हूँ, लाइव और रिकॉर्डेड दोनों आपको मिलेंगे। टेस्ट सीरीज मिलेगी हिंदी इंग्लिश बोथ लैंग्वेज में। Uttarakhand की जीके आपको पढ़ाई जाएगी, हिंदी वाला पेपर कंप्लीट करवाया जाएगा, ये सब चीज़ें होंगी। और ये आपको चार हज़ार नौ सौ निन्यानवे के अंदर मिल जाएगा अगर आप इसे बाय करते हैं। तो आपको करना क्या होगा, आप हमारी जो वेबसाइट है वहाँ पर जा सकते हैं Goyala Classes के नाम से, वहाँ पर आपको एक कोर्स मिल जाएगा। ये हमारे कुछ रिजल्ट हैं जो आप देख सकते हैं, जो हमने अचीव किए हैं अपने स्टेट पीसीएस एग्जाम के अंदर या फिर यूपीएससी के एग्जाम्स के अंदर। अगर आप चाहें आप इन कोर्सेज को बाय कर सकते हैं। आज के लेक्चर में फिलहाल इतना ही है, अगली बार मिलेंगे कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।